सब्सक्राइब करें खबर प्लस 18 को और प्रेस करें इस बैल को थी खबरों के लिए बने रहें पिछले कई दिनों से हम मैसूस कर रहे हैं कि हमारे पार्टी के जो मुख्या है राजस्तान में गैलोज साफ वो इस तरह की बातें कर रहे हैं जो उनके लिए चोबा जनक नहीं है कि आज उन्होंने प्रेस कॉनफरेंस में ये कहा कि कॉंग्रेस के विदायकों को बीजेपी वालों ने बंदक बना रखा है मैं ये इस पस्ट करना चाहता हूँ ना हमें किसी ने बंदक बना रखा है, ना हमारे पास कोई बाउंसर बैठे हैं, ना हम कोई बिमार हैं, ना हम कोई आसु बाहर हैं, ना हम वहाँ आने के लिए तडप रहे हैं, हम अपनी स्वेच्छा से यहां उनकी कारेश है ली, उन्होंने कोई हमारे विदान सबाक शेतर म हमने इतनी कोशिश कि 15 साल में इतना प्रयास किया कि मेरे यहim कुंबाराम, लिफ्ट का प्रियोजना का पानी लाओ मेरी जनता पानी सित्रस्त है, मेरे इलाके को जिला बनाओ कही तरह की मांगे हमने उन से जो रखी 15 साल के पिरियड में एक भी मांग पे उन्होंने ध्यान नहीं दिया और अब इस तरह के अनर्गल आरोप हम पे लगा रहे हैं यह बिल्कुल गलत है यह उनके पद की शोबा उनको शोबा नहीं देता है मैं उनसे निवेदन करता हूं कि आप अपनी कुर्सी बचाए रखें लेकिन उ इस तरीके गलत आरोप नहीं है प्लीज सब्सक्राइब खबर प्लस 18 फॉर दा लेटेस्ट न्यूज एन अप्डेट